नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सत्येंद्र शर्मा। Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही है। अब कोर्ट ने उनको 10 साल की सजा सुनाई है। उनके साथ Shah Mahmood Qureshi को भी 10 साल की सजा हुई है। ये सजा साइफर मामले में हुई है। आपको बता दें कि Imran Khan को 23 अक्टूबर 2023 को एक विशेष अदालत से झटका लगा। Pakistan की एक विशेष अदालत ने सिफर मामले में पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan को दोषी करार दिया था। इकहत्तर साल के Imran Khan को मार्च 2022 में वाशिंगटन में Pakistan के दूतावास द्वारा भेजे गए एक गुप्त राजनयिक केबल यानी कि सिफर को लीक करने के मामले में आधिकारिक गोपनीयता अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद अगस्त 2023 में पूर्व पीएम को गिरफ्तार किया गया था। मालूम हो कि सिफर या डिप्लोमेटिक केबल वह संवाद होता है जो विदेशी मिशन की तरफ से अपने देश को भेजा जाता है। इसमें सभी तरह के बातचीत की जानकारी होती है, जिसको डिकोड कर उसको पढ़ा जाता है। मालूम हो कि सिफर मामला पहली बार 27 मार्च 2022 को सामने आया था। अप्रैल 2022 में Imran Khan को सत्ता से हटाए जाने के बाद उन्होंने एक सार्वजनिक रैली की थी। इस दौरान उन्होंने रैली को संबोधित करते हुए भीड़ के सामने एक पत्र को लहराते हुए दावा किया था कि विदेशी ताकतों ने उन्हें सत्ता से हटाने के लिए साजिश रची थी। इस दौरान उन्होंने आरोप लगाया था कि उनके राजनीतिक प्रतिद्वंदियों ने साजिश के तहत PTI सरकार को उखाड़ फेंका है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें inkhabar. धन्यवाद।